वो बोला मुर्गा दो, मैं बोला बापाची मुर्गा नहीं जूंगा, मेरा गिंती के हिसाले आता हूँ सुना आपने इस मजबूर मजदूर की सिर्फ एक छोटी सी गलती थी कि इसने इन तालिमानी सोच के अंदोलनकारीयों को ना कह दिया ना उनको मुर्गा देने के लिए ना उनकी बेतुकी मांग मानने के लिए लेकिन उस गरीब असहाय इंसान को क्या पता था उसका ना कहना उसकी जान पर बन जाएगा आपको बता दें कि सिंदू बार्डर पर अंदुलनकारी निहंग नवीन सिंदू ने कुंडली बॉर्डर के पास मुर्गा सप्लाई करने वाले मजदूर से मार पीट की बात इतनी सी थी कि निहंग ने मजदूर से मुर्गा मांगा था जब मजदूर ने मुरगा देने से इंकार कर दिया तो निहंग ने लाटी से पीट-पीट कर उसकी टांग तोड़ दी इतना ही नहीं आंदोलनकारी के भेश में छुपे बैठे इन गद्दारों ने कुछ दिन पहले एक व्यक्ति के हाथ पाव काट कर उसका शव पुलिस बेरिकेटिंग पर लटका दिया था वहीं लखीमपुर खिरी में ड्राइवर को लाटियों से पीट-पीट कर मार डाला गया था मानवता की ऐसी हद शायद ही उत्तरप्रदेश की धर्ती पर किसी ने पार की होगी प्रदर्शन के नाम पर तालिबानी तरीके से मासूमों की हत्या करना उन्हें पीट-पीट कर अधमरा कर देना ये कोई आंदूलन कारी नहीं सिर्फ एक आतंकवादी ही कर सकता है यूपी वालों इन आंदूलन के अवसरवादियों को गौर से देख लीजिए ये दिखते हम जैसे ही हैं लेकिन इनका असली रूम एक आतंकवादी से भी जादा भयानक होता है